एक नई रेसिपी में आपका स्वागत है इस रेसिपी में मैं आपको बताने वाला हूँ कि इमिरुटी ब्यूस्टिंग काड़ा आप घर पे इसली कैसे बना सकते है पहले हम एक सौस पैन में ले लेंगे 500 ml के करीब पानी 500 ml पानी में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 500 ml को हमने 200 ml बनाना है इसको अच्छी तरह से जो इंपॉर्टन मसाले हैं उसके साथ बॉयल करके पानी हम तब तक बॉयल कर लेंगे जब इसमें जब तक छोटे-छोटे बबल्स आने नहीं शुरू हो जाते जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि पानी में बबल्स आ गए हैं इस में अब मैं audi काड़े मशाले डालने वाला हूं जिसमें मैं डाल रहा हूं दो से तीन प्ते तुलसी एक छोटवीश हद रग का दो तेज पत्ते एक छोटी दाल चीनी का टुकड़ा तीन छोटी हिलाईची और दो से तीन लॉंक इसमें अब डलेंगे एक बड़ी हिलाईची और एक चमच सॉंफ का एक छोटा चमच सॉंफ का अब इसमें बहुत ही एक important ingredient मैं डालूंगा 2-3 मिनिट बॉयल करने के बाद जो है स्वालीन ये वीडियो में मैं आपको बाद में बताता हूँ कि मैंने स्वालीन क्यों डाली है दो गोलिया इसमें डाल देंगे एक परसंद के काड़े के लिए इसको अब तब तक बॉयल करेंगे जब तक इसकी कॉंटिटी हाफ नहीं रह जाती जिस बरतन में हमें काड़ा पीना है उसमें हम डालेंगे एक टी स्पून के करीब निम्बू एंड फिर उसमें हम काड़ा डालके उसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे तो काड़ा हमारा रेडि है प्लीज जो वीडियो है व आप अभी मत छोड़े आगे मैं थोड़ी सी आपको इंफयोन देने वाला हूँ तो आप वीडियो प्लीज एंड तक देखे यह जो इंफयोन मैं आपको देने वाला हूँ प्लीज इसे एंड तक सुनेगा जो हमारा जो हमने काड़ा बना है उसमें जो सारे मसाले डले है पहली बात तो वो उनकी जो तसीर होती है वो बहुत ज़्यादा गरम होती है लाइक जो इलाइची है और जो है अपने अदरक अदरक भी बहुत ज़्यादा गरम होती है जो हमने दाल च कफ और आपको थोड़ा सा कोल्ड मैसूस हो रहा है तो आप डेली एक टाइम पी सकते हैं और अगर आपको नॉर्मल यह पीना है तो आप दो दिन में इसे एक बार भी है क्योंकि गर्मी का मौसम चल रहा है और इसकी ज्यादा कंजम्शन भी सेहत के सेहत को खराब कर सकती है क् मसाले जो इसमें डले हैं बहुत गरम है और एक और पॉइंट मैं बताना चाहूंगा कि जो इसमें हमने निम्बू डाला था वो इसमें थोड़ा सा खटा और बढ़िया फलेवर देगा और क्योंकि निम्बू में विटामिन सी भी होता है तो वो भी बाड़ी के लिए बाड़ी से निम्बू के साथ पिएंगे तो आपके लिए और भी ज्यादा बैनेफिशन होगा बाकी बताना चाहूंगा कि स्वालीन हमने काड़े में इसलिए डाली थी क्योंकि स्वालीन में तुलसी मुलेठी मलठी भी कहते हैं उसे और भी तरह के 30-40 मसाले होते हैं जो क कफ और कोल्ड में बहुत ज़्यादा हैं अगर आपको थोड़ा सा कफ और कोल्ड जनरली भी होता है तो आप तीन गोली से चार गोली तक एक दिन में स्वालिन की चूज सकते हैं बहुत ही हैं सहित के लिए एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूंगा कि मेरी अगर आप खोल के देखोगे तो मैंने फोर परसन के लिए काड़ा बनाने की भी उसमें पूरी रेसिपी इंग्रीडियंट्स विद मैथड दे रखी है तो आप वो भी चक आउड कर ले अगर आप जाना चाते हैं कि मैं अपनी वीडियो बनाने के लिए कौन से एक्विप्मेंट यू पूरे सबस्क्राइब तो मैं चैनल और आपके लिए नेक्स के लिए नेक्स बहुत ही ज्यादा बड़ीया रेसिपी शेकर आने वाला हूं यूलीक इम्मूनिटी बूस्ट्टिंग निम्भू पानी और रहनू इंग हैं और अच्छी सब्सक्राइब शना वाली आपके लि